So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Realme के एक न्यू सीरीज के बारे में जैसा कि आप सबको पता है कि Realme की X7 सीरीज अभी तक लाँच नहीं हुई है और Realme की X9 सीरीज के स्पेसिफिकेशन निकल कर आच चुके हैं हाला कि Realme की X7 सीरीज चाइना में लाँच हो चुकी है और X9 सीरीज भी जल्द ही लाँच होने वाली है तो ऐसा एकस्पेक्टेड है कि दोनों ही सीरीज आपको बहुत जल्द इंडिया में भी देखने को मिल सकती है अगर Realme X9 सीरीज की बात करें तो इस सीरीज के अंदर आपको दो स्मार्टपोन देखने को मिलेंगे जिसमें एक स्मार्टफॉन होगा Realme X9 जो की इस स्रीज का बेसिक वेरेंट होगा और दूसरा स्मार्टफोन होगा Fero variant जिसका नाम होने वाला है Realme X9 Pro तो दोस्तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Realme X9 Pro की जिसमें दोस्तो हम बात करेंगे इस पॉन की सभी स्पैक्स के बारे में साथ ही बात करेंगे कि ये स्मार्टफोन आपको किस प्राइच पर और कब तक इंडिया में देखने को मिल सकता है तो स्वागत अब सबका टैक रोच पर जानकारी के लिए वीडियो में अंट तक बने रहें और दोस्तो चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सस्क्राइब कर लिजए ताकि इस तरह की टैक्स बीडियो आपको मिलते रहें तो दोस्तो जैसा कि आप सबको बता है कि Realme X series budget segment में मिलने वाले smartphone की series है और दोस्तो इस series के smartphones में आपको फर्वर के features provide कराई जाते हैं Realme के तरप से तो दोस्तो यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Realme X9 Pro के सभी features की साथ ही दोस्तो हम बात करेंगे कि कैसा smartphone यह हो सकता है और क्या कुछ आपको इस phone के अंदर देखने को मिलेगा तो फर्स्ट आप अगर हम बात करते हैं इस phone की display के बारे में तो दोस्तो यहाँ पर आपको एक OLED display देखने को मिलेगी जो कि 6.4 इंचिस की होगी इसके साथ ही दोस्तो 120H का refresh rate और full HD plus resolution यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा अगर friends से बात करते हैं दोस्तों तो display पर आपको top left corner पर एक single punch hole का cutout देखने को मिलेगा जो कि selfie camera के लिए होगा तो display तो काफी कमाल की है ही इस phone की लेकिन इसके लावा अगर हम बात करते हैं इस phone की performance की तो दोस्तों यहाँ पर MediaTek का upcoming chipset देखने को मिलेगा जो कि दोस्तों होने वाला है MediaTek Dimensity 1200 यह chipset दोस्तों 2021 के first quarter में launch होने वाला है जो कि दोस्तों 5G connectivity के साथ में आएगा तो काफी incredible experience आपको इस phone की performance में देखने को मिलेगा अगर बात करें दोस्तों इस phone की RAM की तो 12GB की RAM देखने को मिलेगी साथ ही दोस्तों 128GB और 256GB storage के 2W आपको देखने को मिल जाएंगे नेस्ट अगर हम बात करते हैं दोस्तों इस phone की second highlight की जो कि दोस्तों होने वाला इस phone का camera setup यहाँ पर आपको एक triple camera setup देखने को मिलेगा जिसका man sensor होगा 108MP का साथ ही 13MP का एक ultra wide angle lens और 13MP का एक telephoto lens दिया जाएगा इसकलाब अगर हम बात करते हैं यहाँ पर front camera की तो 32MP का एक front selfie camera देखने को मिलेगा तो 45MP की बैटरी दी जाएगी साथ ही 65W का fast charger inbox देखने को मिलेगा तो battery backup काप ही अच्छा होने वाला है और 65W के fast charger से आप 35 मिनिट में ही full battery कर सकते हैं इसके साथ ही दोस्तों यह smartphone Android 11 पर work करेगा तो दोस्तों काफी smooth performance आपको इस phone के अंदर देखने को मिल जाएगी कुछ और details की बात करें दोस्तों तो fingerprint scanner का support आपको in display देखने को मिलेगा साथ ही दोस्तो 3.5 mm का audio jack और USB Type-C का support देखने को मिल जाएगा नेश्ट अगर हम बात करते हैं प्राइच की तो 25-30,000 प्राइच हो सकती है इसके साथ ही दोस्तों यह smartphone फरवरी या मार्च के आसपास चाइना में लॉंच होगा और उसके एक-दू महीने बाद आपको इंडिया में भी देखने को मिल सकता है सो गई इसीती सारी information Realme X9 Pro के बारे में आप है मतलए कि आप इस पॉन के बारे में क्या सोचते हैं और क्या आप इस पॉन को लेने में interested होंगे या अगर आपका कोई और भी कमेंट हो तो दोस्तो आप वो भी लेख सकते हैं फिलाल दोस्तो इस वीडो में इतना ही